इसके जस्ट पीछे के लेक्चर में हमने एक्सरसाइज 15.2 को कंप्लीट किया था। अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा है उसको एक बार हम लोग रिकॉल कर लेते हैं। सबसे पहले जो चैप्टर का नाम है विजुअलाइजिंग सॉलिड शेप्स, इसका हमने इंट्रोडक्शन समझा था और कुछ मैं इनके बारे में बताया भी था। उसके बाद हमने introduction plane figures and solid figures, plane figure जैसे टू डी फिगर्स होती हैं जैसे स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, ये सब प्लेन फिगर हो गए। सॉलिड फिगर जिनके थ्री डी शेप्स के होते हैं, प्लेन फिगर हमेशा टू डी शेप होता है और solid figure three D shape होता है। डी का मतलब यहाँ पे डायमेंशन होता है, ये भी हमने जिक्र किया था इसका। उसके बाद थ्री डी शेप्स का हमने सॉलिड शेप्स का फेसेस के बारे में समझे थे, एज के बारे में समझे थे और वर्टिसेस के बारे में समझे थे। उसके बाद नेट से समझे थे। नेट क्या होता है, टू डी शेप होता है, जब हम थ्री डी शेप को अनफोल्ड कर देते हैं तो उसका नेट होता है। फिर हमने एक्सरसाइज 15.1 को किया था। उसके बाद drawing solid on flat surface, जैसे कि आपकी कॉपी जो है वो फ्लैट सरफेस है, उस पर हमने थ्री डी शेप्स का फिगर बनाया था। तो दो विधि से बनाया था, दो तरीके से बनाया था, एक ऑब्लिक्यू स्केच से बनाया था, एक आइसोमेट्रिक स्केच से बनाया था। फिर हमने एक्सरसाइज 15.2 जो हमारा ऑब्लिक्यू स्केच और आइसोमेट्रिक पे बेसिस क्वेश्चंस थे उनको हमने कंप्लीट किया था। अब हमारा ये जो लेक्चर है वो विजुअलाइजिंग सॉलिड से जो आपका चैप्टर का नाम है उसी पे बेस्ड है। शुरू करते हैं। विजुअलाइजिंग सॉलिड शेप का मतलब ये हुआ, जब आप किसी भी सॉलिड शेप को देखते हो तो पूरे के पूरे तरीके से उसको देख नहीं सकते हो। जैसे कि मान लो कि ये क्यूब है, क्यूब मतलब कि डाइस है, डाइस है, डाइस ये मान लो कि एक ऊपर है तो नीचे कितने हो गए, ये छः वाला होगा, ठीक है। आपने सीखा था कि दोनों का अपोजिट वाला कितना होता है, सेवन का होता है। ये हो गया, ये दो हुआ तो इधर कितना होगा, पाँच होगा, होगा, ठीक है, दो पाँच हो गया। इधर तीन होगा, इधर तीन फ्रंट में होगा तीन, तो उधर पीछे में कितना होगा, चार होगा, ठीक है, चार डॉट होगा। तो अगर आप फ्रंट से देखिएगा तो आपको बस ये ऊपर वाला दिखाई देगा और ये सामने वाला दिखाई देगा, ठीक है। उसी प्रकार ऊपर से देखिएगा तो आपको बस ऊपर ऊपर वाला फेस दिखाई देगा, ठीक है। तो वैसे हम किस एंगल पे किसी सॉलिड फिगर को देखते हैं तो वो, वो हमें कैसा दिखता है वो हमें एज्यूम करना है, इमेजिन करना है अपने दिमाग में। देखिए, sometimes when you look at combined shapes some of them may be hidden from your view. जैसे कि मान लीजिए इससे बोला जाए काउंट करने के लिए इस पर कितने क्यूब हैं, तो आपको देखने से लगेगा एक दो तीन चार पाँच, एक ऊपर छः। देखो कौन कौन से हैं, एक एक दो तीन चार पाँच, एक ऊपर का फेस दिख रहा है छः, छः क्यूब बोलोगे आप, नहीं। लेकिन जब आप अच्छा सा दिमाग लगाओगे तो ये जो ऊपर वाला जो क्यूब है, ये क्यूब है, ये क्यूब है, इन दोनों के नीचे तो एक क्यूब होगा, ठीक है, इन दोनों के नीचे तो एक क्यूब होगा ही होगा, इतना तो पता है आपको होगा। तो छः हो गए, छः और ये इनके नीचे दो हो गए, एक इसके नीचे होगा, कलर चेंज करते हैं, एक इसके नीचे होगा और एक इसके नीचे होगा, अब प्लस में एक ऊपर वाले के नीचे भी तो होगा, तो टोटल कितने होगा, छः तो आपको दिख रहे हैं, तो तीन चार पाँच छः दिख रहे हैं, अब प्लस में तीन हाइड है तो छः प्लस तीन is equal to nine cube है। तो आपको देखने का आइडिया कैसा है, अप्रोच कैसा है, वो आपको डिपेंड करता है। अगर आप इसी फिगर को ऊपर से देखते तो आपको बस इन सब का ऊपर ऊपर दिखता है, इसका फेस दिखता, ऊपर वाला फेस दिखता, इसका ऊपर वाला फेस दिखता, इसका ऊपर फेस दिखता, इसका दिखता, इसका दिखता, इसका दिखता, दिखता दिखता, सब दिखता, सब दिखता, सब दिखता। अब देखिए जैसे कि इसको आप देखोगे, अब इसको देखोगे यहाँ से, तो यहाँ से आप काउंट करोगे तो एक दो तीन, एक इधर दिख रहा है चार, चार दिख रहा है, ठीक है, चार क्यूब है। अब यहाँ देखोगे तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच क्यूब दिख रहा है। अगर यहाँ से देखोगे तो, अगर सिर्फ ऊपर से देखोगे, यहाँ से देखोगे तो आपको एक दो तीन चार क्यूब दिख रहा है, क्योंकि चौथे क्यूब का थोड़ा सा पोर्शन दिख रहा है, तो आप बता सकते हो कि हाँ चार क्यूब है। लेकिन जब आप ऊपर से देखोगे तो ये एक क्यूब ये दिखेगा, एक ये दिख जाएगा, एक ये दिखेगा, नीचे वाले आपका क्यूब नहीं दिखेगा, तो आप बोलोगे तीन ही क्यूब है, नहीं, लेकिन आपको दिमाग लगा के एज्यूम करना है कि हाँ इसके नीचे एक क्यूब है, तो वो आपको करना पड़ेगा। ऐसे देखोगे तो आपको कितना दिखेगा, एक दो तीन चार पाँच क्यूब दिख रहे हैं, लेकिन ऊपर से देखोगे तो ये पूरा एक दिखेगा, दो तीन ही दिखेंगे आपको। उसी प्रकार इधर से देखोगे तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः क्यूब है। Now ask your friend to guess how many cubes there are were observe from view so arrow mark. यहाँ से एरो मार्क से जब आप देखोगे तो कितने क्यूब हैं वो आपको काउंट करके पता चल जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ देखिए, try to guess the number of cubes in the following arrangement. ये अरेंजमेंट दिए गए हैं, हमें गेस करना है कि कितने क्यूब्स हो सकते हैं। जब आप काउंट करोगे, थोड़ा इसको वगैरह करते हैं, ये एक क्यूब है, ये दो, ये तीन, ये चार, पाँच, छः, सात, आठ। इसको नौ मत मान लीजिए, इसको नहीं मान लीजिए, तो दस ग्यारह बारह मत मानिएगा इसको, ठीक है। देखो ये आठ तक हो गए, ये ये भी ये सेम क्यूब है, ये भी नहीं होगा, ये देख सकते हैं आठ हो गए, ये नौ दस ग्यारह बारह, बारह हो गए, इधर देखो बारह हो गए, ये तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह, अठारह क्यूब हैं। इसमें कितने क्यूब हैं, अठारह क्यूब हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको ट्राई करना है, एज्यूम करना है चीज़ों को, ठीक है। अब इसमें जब आप काउंट कीजिएगा तो एक क्यूब, दो क्यूब, तीन क्यूब हो गए, एक ये चार क्यूब होगा, इसके ऊपर एक पाँच क्यूब, छः, इसके नीचे एक होगा सात, एक इधर है आठ, आठ क्यूब टोटल है। इसमें, इसमें कितने क्यूब हो गए, एक दो, इसके नीचे एक तीन होगा, एक क्यूब होगा तीन, ये चार, ये पाँच, छः सात आठ नौ, नौ क्यूब हैं इसमें। तो आपको एज्यूम करना है जितना दिखता है वही नहीं, उससे ज़्यादा क्यूब हो सकते हैं, ठीक है। तो यही है सॉलिड शेप को देखने का मतलब जरिया। अब जैसे कि एक्सरसाइज देखिएगा, such visualisation is very helpful. Suppose you form a cuboid by joining such cubes, you will be able to guess what the length, breadth and height of the cuboid would be. अगर आप देखिए इसका, आपने जो इतना चीज़ हमने समय व्यर्थ जाने दिया, व्यर्थ नहीं जाने दिया, तो इससे आपने क्या सीखा। जैसे कि मान लीजिए कि इसका लेंथ निकालना होगा, अगर आपको ये यहाँ पे आपको पता चला कि एक और दो क्यूब है, एक की लेंथ दो है, इसकी भी दो लेंथ है, तो इस पूरी लेंथ आप बता सकते हैं ना। जब तक आपको नंबर ऑफ क्यूब पता नहीं चलेगा तो आप इसकी पूरी लेंथ नहीं बता पाओगे, ठीक है। तो वो चीज़ एज्यूम्पशन से ही आएगा, आपको एज्यूम करना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है, If two cubes of dimension two centimetre by two centimetre by two centimetre, cubes की प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, जिनकी तीनों लेंथ बराबर होती है। लेंथ कितनी दी गई है, दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर। लेंथ नहीं, लेंथ दो गई दी गई है, ब्रेथ भी दो गई दी गई है, हाइट भी दो दी गई है। मान लीजिए एक क्यूब ये है, एक क्यूब ये है, इसको कंबाइन किया गया है साइड बाय साइड, मतलब इसके बगल में ये वाले पहला क्यूब है, इसके बगल में दूसरा क्यूब रखा गया है, इसके बगल में दूसरा क्यूब रखा गया है। अगर ऊपर देखो, अगर बगल में रखा है तब तो जैसे कि ये क्यूब की लेंथ है, ये हाइट है और ये ब्रेथ है। ये वाला ब्रेथ इस क्यूब के लिए ब्रेथ ये वाला है जो वो छुप गया है, तो इसका हम ब्रेथ ले लेते हैं। अगर ये साइड बाई साइड है तो लेंथ बढ़ रहा है, ठीक है, हाइट में कोई दिक्कत नहीं है, सेम टू सेम है, ब्रेथ भी सेम टू सेम है, ठीक है। लेकिन इसी क्यूब को यहाँ ना रख के इसको ऊपर रखते तो लेंथ सेम रहता, लेंथ इसकी सेम रहती, हाइट चेंज हो जाती, ठीक है, हाइट चेंज हो जाती, फोर हो जाती और ब्रेथ भी सेम रहती। अगर हम ऊपर रखते हैं इस क्यूबाइड, इस क्यूब को, तो वैसा क्यूबाइड मिलता हमें जिसकी लेंथ दो रहती, दो सेंटीमीटर, हाइट चार सेंटीमीटर होती और ब्रेथ दो होती। लेकिन साइड बाई साइड रखे हैं तो लेंथ हो गई है चार सेंटीमीटर, क्योंकि इसका भी दो सेंटीमीटर है, इसका भी दो सेंटीमीटर, हाइट आपकी दो सेंटीमीटर है, ठीक है, और ब्रेथ कितनी है, दो सेंटीमीटर है। तो हमने समझा यहाँ पे अगर साइड बाई साइड रखे हैं तो लेंथ फोर हो गई, ब्रेथ आपकी टू ही रही और हाइट टू सेंटीमीटर। अगर इसको ऊपर रखते हम, इस वाले डाइस के, इस डाइस को ऊपर रख देते हैं तो हाइट आपकी चीज़ फोर सेंटीमीटर होती, लेंथ दो का दो ही रहता और ब्रेथ दो का भी दो ही रहता, समझ गए। तो यहाँ पे दिया गया है आपका लेंथ बढ़ गया चार सेंटीमीटर, ब्रेथ दो सेंटीमीटर और हाइट दो सेंटीमीटर। यहाँ पे ट्राई दिस दिया गया है, आपको सोचने पे मजबूर करेगा, देखते हैं, देखते हैं आप सोच पाते हैं कि नहीं। बोल रहा है two dice are place side by side, ये एक डाइस है, ये एक डाइस है, ठीक है। एज सोन फिगर दिखाया गया है। Can you say what the total would be on the face opposite to. आपने सीखा था कि ये जो फ्रंट फेस है तो फ्रंट का उल्टा क्या होता है, बैक, तो फ्रंट प्लस बैक कितना होगा, इसमें फाइव डॉट है तो इसके पीछे वाला डॉट कितने होंगे, दो डॉट होगा इसके पीछे, इसके पीछे कितने डॉट होंगे, दो डॉट होंगे। ऊपर यहाँ छः डॉट है तो इसके पीछे वाले फेस पे कितने होंगे, एक ही डॉट होंगे, तो दो प्लस एक तो टोटल कितने डॉट हो गए, तीन डॉट होंगे, समझ गए। उसी प्रकार फोर प्लस थ्री है, अगर आपको फोर दिख रहा है ऊपर, यहाँ थ्री दिख रहा है, तो ऊपर फोर है तो नीचे वाले फेस पे कितने होंगे, तीन होंगे, क्योंकि अपोजिट साइज को जोड़ने पे सेवन आता है। और ऊपर तीन है तो नीचे जोड़ने में कितना आएगा, फोर आएगा। ऊपर तीन वाले फेस हैं तो नीचे फोर डॉट वाले फेस होंगे, तो three plus four equal to seven हो जाएगा। ये चीज़ आपको विजुलाइज करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा, एज्यूम करना पड़ेगा चीज़ों को, ठीक है। Remember that in a dice sum of numbers are opposite faces seven seven, मतलब ये आपको याद कराने के लिए दिया गया कि हाँ जो अपोजिट फेस होते हैं डाइस के उनको जोड़ने पे कितने आते हैं, सेवन आते हैं। वो आपको रियल में भी होते हैं। आप जब लूडो छक्का वाला देखना डाइस को अपोजिट करके देख लेना, जोड़ कर देख लेना।
क्वेश्चन नंबर टू है, three cubes each with two centimetre edge are placed side by side to form a cuboid. Try to make a oblique sketch and say that could be the length, breadth and height. Oblique sketch हम बनाएंगे, यहाँ पे आप समझाएंगे। जैसे मान लो कि दो डाइस यहाँ बना हुआ है, दो डाइस बना है, तीन डाइस हमें बनाना है। डाइस की जो लंबाई है, ऊंचाई है और चौड़ाई है, ठीक है। चौड़ाई यहाँ दिखा, दिख नहीं रहा है हमें, ये लंबाई हो गई, ये ऊंचाई हो गई और ये चौड़ाई इधर आएगी कहीं। तो हमें दो डाइस पहले से दिया हुआ था, हम तीसरा डाइस हमने यहाँ पे बना लिया, ठीक है। देखिए क्यूब है, क्यूब है तो क्यूब के सभी लेंथ बराबर होते हैं, सभी लेंथ मतलब कि सभी डायमेंशंस बराबर होते हैं। ये टू सेंटीमीटर, ये भी टू सेंटीमीटर, ये भी two centimetre, side by side बोला है तो लेंथ हो जाएगा कितना, two plus two plus two equal to four centimetre, two plus two equal to six centimetre. Height में कोई चेंज नहीं होगा, हाइट इसकी हो जाएगी कितना, टू सेंटीमीटर, और चौड़ाई में भी कोई चेंज नहीं होगा, टू सेंटीमीटर। तो ये जो क्यूब, तीन क्यूब को मिला के जो हमने फॉर्म बनाया है, ये क्यूबाइड बन गया है। क्या बन गया है, क्यूबाइड बन गया है, जिसकी लेंथ हो गई सिक्स सेंटीमीटर, ठीक है, ब्रीथ हो गई टू सेंटीमीटर और हाइट हो गई टू सेंटीमीटर। समझ गए? इतना समझने, इतना जो हमने पढ़ाया है उसका मतलब क्या है, कुछ मतलब नहीं है, बस आपको एज्यूम करना है, चीज़ों को समझना है कि सॉलिड शेप्स को हमेशा जितना दिखता है उतना होता नहीं है, उसके आगे पीछे ऊपर नीचे दिमाग लगा के हमें काउंट करना पड़ता है। यहाँ देखिए, view different section of a solid. अब जैसे बोला जाए, जैसे एक ब्रेड है, ब्रेड है, ब्रेड का पॉकेट इस तरह है, ठीक है। वो मान लो कि ब्रेड जो है वो कटा हुआ नहीं है, वो ऐसे ही है। अब क्या करो, चाकू से उसको काटो ऐसे ऐसे। तो आप जब चाकू को काटोगे, पहले जो ब्रेड था कटा हुआ नहीं था तो वो क्यूबाइड शेप का था। किस शेप का था, क्यूबाइड शेप का था। उसका लेंथ थे, ब्रेथ थे और हाइट भी थी। लेकिन जब आप काट देते हो और आपके थाली पे जब परोस दिया जाता है तो वो एक तरह से रेक्टेंगल शेप का या फिर आप स्क्वायर शेप का बोल सकते हो, स्क्वायर शेप का हो जाता है। तो किसी भी क्यूबाइड का, क्यूबाइड का, क्यूबाइड का जो होगा वो जब आप, वो भी डिपेंड करेगा आप किस तरह से काट रहे हो, वर्टिकली काट रहे हो या फिर हॉरिजॉन्टली काट रहे हो। वर्टिकली काटोगे तो उसका जो क्रॉस सेक्शन होगा, कट के जो आपके पास ब्रेड आया है वो तो आपके लिए क्या है, वो आपका स्क्वायर है, स्क्वायर शेप का है। लेकिन अगर उस ब्रेड को आप, जैसे मान लो ये लंबा ब्रेड नहीं, ब्रेड का पूरा ऐसे बड़ा है, इसको काटना नहीं, ऐसे काटोगे तो वर्टिकली वर्टिकली कट रहा है, ठीक है। तो वो आपके जो कट के थाली पे आया वो तो आपके स्क्वायर शेप का आया है, ठीक है। लेकिन ऐसे ना काट के, वर्टिकली ना काट के हम अगर उस ब्रेड को हॉरिजॉन्टली काटें तो कैसे कट के आएगा आपके पास थाली में, रेक्टेंगल शेप का आएगा। तो जो आपके थाली पे जो आ रहा है वो सॉलिड शेप का क्या होता है, सरफेस वो होते हैं, क्रॉस सेक्शन होते हैं। क्या होते हैं, क्रॉस सेक्शन होते हैं। The cross section is nearly square in the case. यहाँ देखिए, However if you cut in not vertical you may get a different cross. अगर आप उस ब्रेड के पूरे टुकड़े को अगर वर्टिकली नहीं काट रहे हैं, दूसरे एंगल से काट दे रहे हो, तो वो स्क्वायर नहीं होगा, ठीक है। आपको वर्टिकली ही काटना पड़ेगा, जो मैंने आपको बता दिया। A kitchen play, have you notice cross section of some vegetable. अगर आपके पास खीरा होगा, खीरा किस शेप का होता है, सिलेंडर शेप का होता है, ठीक है। अगर आप उसको वर्टिकली काटो तो आपको कैसा मिलेगा, सर्किल की तरह मिलता है। तो सिलेंडर का जो क्रॉस सेक्शन हो गया वो क्या हो गया, सिलेंडर का क्रॉस सेक्शन क्या हो गया, सर्किल हो गया, ठीक है। समझ रहे हैं ना क्या कहना चाह रहा हूँ। क्यूब का देखिए, क्यूब का, क्यूब का क्रॉस सेक्शन क्या होगा, उसको आप वर्टिकली काटो या हॉरिजॉन्टली काटो, हमेशा उसका स्क्वायर ही होगा। क्यूबाइड का क्रॉस सेक्शन क्या होगा, वर्टिकली काटोगे, अब डिपेंड भी करेगा, देखो दिमाग आपका है, आपको लगाना पड़ेगा। अगर क्यूबाइड ऐसे हैं, वर्टिकली काटोगे तो स्क्वायर आएगा या फिर रेक्टेंगल आएगा। और उसके तीनों लेंथ और ब्रेड्थ बराबर होंगी तो लेंथ और ब्रेड्थ बराबर नहीं, ब्रेड्थ और हाइट बराबर होगी तो स्क्वायर आ जाएगा। लेकिन नहीं, क्यूबाइड का हमेशा आपसे पूछा जाए क्यूबाइड का क्रॉस सेक्शन क्या होगा, तो आप बोलोगे सर रेक्टेंगल होगा। क्यूब का क्या होगा, तो आप बोलोगे मोस्टली केसेस में स्क्वायर होगा। और सिलेंडर का क्या होगा, जैसे खीरा को जब आप सलाद के लिए काटते हो तो कैसा होता है, खीरा का शेप क्या होता है, सिलेंडर होता है, सिलेंडर शेप का होता है। उसको जब काटते हो सलाद के लिए तो सर्किल की तरह बन के आता है कि नहीं आता है, तो उसका सिलेंडर का क्रॉस सेक्शन क्या होगा, सर्किल हो गया। तो वो आप पे डिपेंड करता है आप किस एंगल पे काट रहे हो। वर्टिकली काटोगे तो सिलेंडर मिलेगा आपको, अगर आप हॉरिजॉन्टली काटोगे तो पता नहीं कौन सा शेप का मिलेगा, बीच में जाकर आपको रेक्टेंगल भी मिल जाएगा। जैसे मान लो कि ये खीरा हो गया, सॉरी ऊपर से काटोगे बीच में आके कहीं आपको एक रेक्टेंगल टाइप का मिल जाएगा खीरा का जो क्रॉस सेक्शन है। लेकिन उसी खीरे को, उसी कुकुम्बर को जब आप वर्टिकली काटोगे तो आपको कैसे मिलेगा, सर्किल क्रॉस सेक्शन मिलेगा, ठीक है। आपसे यहाँ देखिए प्ले दिस बोल रहा है, ये क्या है, मेक क्ले, क्ले से आपको ऐसे बनाना है, चीज़ों को बनाना है। Models of the flowing solids and make vertical और horizontal cuts, draw rough faces of the four section. जैसे मान लीजिए कि ये आपका है, इससे आपने मट्टी से बनाया, अगर आपको ऐसे काटोगे, ऐसे काटते हो, सॉरी एक सेकंड के लिए, अगर इसको, ये क्या है, क्यूबाइड है, क्यूबाइड को अगर आप ऐसे काटोगे, इधर से काट रहे हो, ऐसे काट रहे हो, तो ये पोर्शन जो आ रहा है ये इसका क्रॉस सेक्शन हो गया, ये क्रॉस सेक्शन हो गया। तो जो फ्रंट फेस होता है ना वही उसका क्रॉस सेक्शन होता है। जैसे इसका फ्रंट फेस हमें क्या दिख रहा है, ये दिख रहा है। अगर हम वर्टिकली काटे इसको, हॉरिजॉन्टली काटे अभी एक समय के लिए, तो ये आपको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में कोई आपको दिक्कत है, हॉरिजॉन्टल मतलब कि ऐसे सोया हुआ, वर्टिकल मतलब कि ऐसे, समझ गए, ये वर्टिकल हो गया, ये हॉरिजॉन्टल हो गया। हॉरिजॉन्टल हमेशा लेटा होता है, वर्टिकल हमेशा खड़ा होता है, ठीक है। इतना आपको क्लियर होना चाहिए। अब इसको जब काटिएगा, ये फेस है, अगर ऐसे काटिएगा तो कट के आपको रेक्टेंगल फेस का आएगा। तो इस फिगर का जो क्रॉस सेक्शन होगा क्या होगा, रेक्टेंगल होगा। जब आप इसको और हॉरिजॉन्टल काट रहे हो, अगर वर्टिकल काटोगे तब पर भी इसका ये वाला शेप होगा, जो भी क्या है रेक्टेंगल है। ये क्या है सिलेंडर है, सिलेंडर को आप वर्टिकल काटो, हॉरिजॉन्टल काटो यहाँ पे तो आपको सर्किल सर्किल मिल के आएगा, क्योंकि खीरे के शेप का है, ककम्बर का, ककम्बर का शेप का है। अगर जब आप इसको हॉरिजॉन्टल काटोगे और इसको स्ट्रेच करोगे, हॉरिजॉन्टल काटोगे स्ट्रेच करोगे तो रेक्टेंगल साइड का आएगा, आपको रेक्टेंगल शेप का आएगा। तो क्रॉस सेक्शन, अगर इस फिगर को हम क्रॉस सेक्शन अगर हॉरिजॉन्टल काटें तो क्रॉस सेक्शन जो आएगा वो आपको रेक्टेंगल आएगा। अगर सॉरी वर्टिकल काटें तो क्रॉस सेक्शन है इस फिगर का सिलेंडर शेप का, वो हमें क्या आएगा, रेक्टेंगल आएगा। और इसी फिगर को जब हम वर्टिक हॉरिजॉन्टली काटेंगे तो हमें सर्किल आएगा इसका क्रॉस सेक्शन, ठीक है। अब आप जैसे कि ये भी क्या है, एक थ्री डी शेप है, इसको ऊपर से काटेंगे तो ये स्क्वायर आएगा, इसका जो शेप आएगा वो स्क्वायर शेप का आएगा। अगर नीचे से काटना शुरू किया, अगर हम इसको ऐसे काटेंगे तो रेक्टेंगल आएगा, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है, जैसे कि ये बॉल है, बॉल को ऐसे करोगे, स्ट्रेच करोगे तो सर्किल बनते जाएगा, ऐसे जाएगा करोगे तो सर्किल बन जाएगा, ठीक है। स्फीयर का जो क्रॉस सेक्शन होता है वो सर्किल होता है। ये कोन का क्या होगा, कोन को जब आप ऐसे काटोगे तो ट्रायंगल बन के आएगा, नीचे से ऐसे काटोगे तो सर्किल बन के आएगा, ठीक है। तो आपको ध्यान देना पड़ेगा। मिलते हैं आपसे एक्सरसाइज 15.3 में। हमारे यहाँ पे हमने क्या समझा, किसी भी सॉलिड शेप का क्रॉस सेक्शन समझा, क्रॉस सॉलिड शेप का क्रॉस सेक्शन समझा। अगर उसको वर्टिकली काटते हैं तो कैसा क्रॉस सेक्शन मिलेगा, हॉरिजॉन्टली काटते हैं तो उल्टा बोल रहा हूँ, पता है, बना रहा हूँ हॉरिजॉन्टली, आप दिखा रहा हूँ वर्टिकली। कोई भी सॉलिड शेप को अगर हम वर्टिकली काटेंगे तो कैसा क्रॉस सेक्शन मिलेगा, हॉरिजॉन्टली काटेंगे तो कैसा क्रॉस सेक्शन मिलेगा। बहुत बढ़िया उदाहरण मैं आपको समझाया था, आपके थाली में परोसा गया ब्रेड जो होते हैं, ब्रेड को अगर पहले से ना काटा हो, आपको बोला जाए काटने के लिए, तो जब आप वर्टिकली काटोगे, वर्टिकली काटोगे जैसे मैं काट रहा हूँ अभी, तो आपके जो थाली में परोस के जो ब्रेड आया वो स्क्वायर शेप का होगा। अगर आपकी मम्मी बोले नहीं वर्टिकली नहीं काटना है, थोड़ा मुश्किल होगा, उसको आप हॉरिजॉन्टली काटोगे तो आपके जो ब्रेड जो परोसा हुआ थाली में आएगा वो आपके रेक्टेंगल साइज का आएगा, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है कि कैसा हमारे किस थ्री डी शेप का कैसा क्रॉस सेक्शन होता है, वो चीज़ मैंने आपको यहाँ पे बताया, ठीक है। मिलते हैं आपसे, बहुत सारे बातें करने हैं, उसके बाद एक्सरसाइज अपना 50.3 पे आएंगे। 50.3 में दो ही क्वेश्चन से आपको क्रॉस सेक्शन पे ही ध्यान देना है, जितना हमने अभी तक बात किया है वो मेनली आपको क्रॉस सेक्शन पे ही ध्यान देना है, ठीक है। मिलते हैं, अच्छा लगा। और यही इसी प्रकार हम लोग का वीडियो जो है ख़त्म होता है यहाँ पे। और सुनिए, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर बताइएगा। इसके बाद हमारा जो 3-4 लेक्चर और होगा, उसके बाद हम लोग इस चैप्टर को ख़त्म करेंगे और नए साल में नए क्लास का आगाज़ करेंगे, क्लास 8 का, ठीक है। Thank you, thank you so much, bye bye, take care.